Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logic pathshala. So friends, आज है संडे। इस वीडियो में हम कवर करेंगे वीकली Current Affairs. तो लास्ट वीक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को चलिए आज हम इस वीडियो में कवर करते हैं। सो पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा और लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा। तो पहला क्वेश्चन देखिए, according to the first ever population estimation exercise conducted by the snow leopard population assessment in India programme. तो अभी देखिए पहली बार देखिए जो स्नो लेपर्ड की पॉपुलेशन उनका एस्टिमेट लगाया गया है और उसके अनुसार the highest number of snow leopards were recorded in which place. तो किस क्षेत्र में जो हिम तेंदुए हैं उनकी संख्या सबसे अधिक दर्ज की गई? तो सबसे ज़्यादा दर्ज की गई है कहाँ पे? लद्दाख में। लद्दाख में जो है स्नो लेपर्ड्स जो है इनके कितने नंबर्स रिकॉर्ड किए गए हैं? 477। उसके बाद उत्तराखंड में कितने हैं? 124। इंडिया में अगर हम टोटल बात करें तो लगभग 718 जो है स्नो लेपर्ड्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following countries has won the inaugural edition of the F I H hockey five S women's world cup. तो किस देश ने F I H hockey five S महिला विश्व कप का जो है वो इनॉग्रल एडिशन जीता? तो ये एडिशन किस टीम ने जीता है? The answer is Netherland. तो नीदरलैंड जो है देखिए इसमें विनर रही थी। सेकंड प्लेस में यानी सिल्वर मेडलिस्ट टीम कौन सी रही? इंडिया। ब्रॉन्ज मेडलिस्ट टीम कौन सी रही? पोलैंड। बेस्ट प्लेयर का अवार्ड किसने जीता? नीदरलैंड के player Noor de Baat. Best goalkeeper का जो है अवार्ड जीता पोलैंड की player Marta Kucharska. Best junior player का अवार्ड जीता है इंडिया की प्लेयर दीपिका सोरंग ने। टॉप स्कोरर की बात करते हैं तो 19 गोल के साथ उरुग्वे की टेरेसा वियाना रही top scorer. And women's challenger trophy की विनर कौन सी टीम रही? United States. नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first women to hold the rank of Subedar in the Indian army. भारतीय सेना में सूबेदार का पद पाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? सो फर्स्ट महिला जो कि सूबेदार बनी है इंडियन आर्मी में, उनका नाम है प्रीति रजक। प्रीति रजक जो है इन्होंने मिलिट्री पुलिस को ज्वाइन किया था दिसंबर 2022 में। नाइनटीन्थ जब एशियन गेम्स हुए थे हांगझोउ चाइना में, तो उसमें प्रीति रजक ने ट्रैप वुमेन टीम इवेंट में कौन सा मेडल जीता था? Silver medal. नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has organised the fourth edition of the annual orange festival 2024। तो किस स्टेट ने जो है वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2024 के चौथे संस्करण का आयोजन किया है? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया है नागालैंड स्टेट ने। इस बार इसकी थीम क्या रही थी? तो इस फेस्टिवल की थीम रही थी ऑर्गेनिक ऑरेंज। और इस दो दिन के फेस्टिवल को इनॉग्रेट किसने किया था? सलहोतुआनु क्रूज, जो कि मिनिस्टर हैं वुमेन रिसोर्स एंड हॉर्टिकल्चर की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Indian coast guard day is observed on which day? So बात करते हैं भारतीय तटरक्षक दिवस की, तो ये किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है आपका फर्स्ट ऑफ फरवरी को। इस बार देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड डे का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? Forty eighth. Indian coast guard day की जो बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट ऑफ फरवरी 1977 को और हेडक्वार्टर्स का लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है Azali Assoumani has been re elected as a president of which country? So Azali जो है फ्रेंड्स ये किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से देखिए इनको चुना गया है? तो ये बने हैं कोमोरोस के दोबारा से प्रेसिडेंट। कोमोरोस जो है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है और इसकी कैपिटल है मोरोनी और करेंसी है यहाँ की कोमोरियन फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है the first brain chip in humans has been implanted by which company? So मनुष्य में जो पहली ब्रेन चिप है वो किस कंपनी के द्वारा इम्प्लांट की गई है? तो कंपनी का नाम है न्यूरालिंक। न्यूरालिंक जो है एलन मस्क की ही कंपनी है जिसने पहली जो है ब्रेन चिप को इम्प्लांट किया है ह्यूमन पेशेंट में। अगला क्वेश्चन है India secured which position in the global corruption index? So भी जो वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक आई है उसमें भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इंडिया इसमें रहा है 93 प्लेस पे। नंबर वन पे कौन सी कंट्री रही? तो डेनमार्क रही। लगातार छः साल से डेनमार्क जो है वो फर्स्ट पोजीशन पर रहा है। अगला question, name the billionaire from the southern state of Johor who has been appointed Malaysia seventeenth king. So Malaysia के अभी सत्तरवें राजा कौन नियुक्त किए गए हैं? तो फ्रेंड्स इनका नाम है सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर। मलेशिया की बात करते हैं तो फिर मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर, करेंसी है यहाँ की मलेशियन रिंगिट और प्राइम मिनिस्टर है अनवर इब्राहिम। अगला क्वेश्चन देखिए, which ride hailing company launched e bike business in Delhi and Hyderabad? तो कौन सी राइड हेलिंग कंपनी है जिसने दिल्ली और हैदराबाद में ई बाइक सेवाएँ शुरू की हैं? तो ये शुरू की है किस कंपनी ने? ओला कंपनी ने। सो फ्रेंड्स ओला कंपनी जो है वो दोनों शहर में इसको शुरू करेगा और इसके लिए वो दस हज़ार इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है वो दोनों शहर में डिप्लॉय करेगा। Next question, Sukhveer Singh Gill passed away recently at the age of 48. He was related to which sport? तो सुखवीर सिंह गिल की बात करें, इनका भी निधन हुआ है, इनका संबंध किस खेल से था? तो इनका संबंध था हॉकी से। Next question, two time Asian Games medalist Noro no, Naorem Roshibina Devi has been named International Wushu Federation female athlete of the year. तो इन्हें चुना गया है। देखिए अभी she is from which state, तो वे किस राज्य से हैं? तो फ्रेंड्स ये बिलोंग करती हैं कौन से स्टेट से? मणिपुर से। सो ट्वेंटी थ्री ईयर ओल्ड हैं रोशिबीना, जिन्होंने ब्रॉन्ज और सिल्वर मेडल जीता था। ब्रॉन्ज जीता था इन्होंने 2018 के एशियन गेम्स में और सिल्वर मेडल जीता था इन्होंने 2022 के एशियन गेम्स में।
Next question, who has clinched gold in the 10 metre air rifle event at the ISSF World Cup? So ISSF विश्व कप में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो फ्रेंड्स गोल्ड मेडल जीता है दिव्यांश सिंह पवार ने। अगला question, the twenty third world sustainable development summit कौन से शहर में इसका आयोजन किया जाएगा? तो विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन ये 7 से 9 फरवरी तक होगा और इसका आयोजन किया जाएगा नई दिल्ली में। इसको ऑर्गेनाइज कौन करेगा? तो the energy and resource institute इसे ऑर्गेनाइज करेगा और इसकी थीम याद रखना, leadership for sustainable development and climate justice. अगला question, the union ministry of home affairs extended the ban against the student Islamic movement of India for how many years? So केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो student Islamic movement of India है उसके खिलाफ जो बैन लगाया था, ये बैन कब लगाया गया था? देखिए 2001 में, और अभी इसी बैन को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो आंसर होगा फ्रेंड्स 5 ईयर्स के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, tableau of which of the following ministry जिसने पहला प्राइज जीता है रिपब्लिक डे परेड 2024 में? तो फर्स्ट प्राइज जीता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की झांकी ने और इसकी जो थीम रही थी इनकी वो क्या थी? India mother of democracy. अगला क्वेश्चन देखिए, the election commission of India has collaborated with film maker Rajkumar Hirani for a short film, जिससे क्या होगा, वोटिंग के बारे में अवेयरनेस जो है बढ़ाई जाएगी। तो इसके लिए ईसीआई ने फिल्म मेकर राजकुमार हिरानी के साथ कोलैबोरेट किया है। ये जो शॉर्ट फिल्म इन्होंने बनाई है इसका टाइटल क्या है? तो इस शॉर्ट फिल्म का टाइटल है माई वोट my duty जो है इसका टाइटल है। ये जो फ्रेंड शॉर्ट फिल्म देखिए बनाई है ना, इसमें कई सारे जो जैसे क्रिकेट आइकन्स हो गए या एक्टर्स हैं उनके ना वीडियो मैसेजेस हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करती हैं तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को, इसलिए ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को मनाती हैं वोटर्स डे। हेडक्वार्टर्स का लोकेटेड है न्यू दिल्ली में और इसके करंट में चीफ कौन है? राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Rana Talwar passed away recently at the age of 76, who was he? So Rana Talwar कौन थे जिनका निधन हो गया अभी? तो ये थे बैंकर थे ये। इन्होंने अपना करियर जो है वो सिटी बैंक इंडिया से शुरू किया था 1969 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Samalei temple project has been launched in which of the following state? तो सामलई मंदिर परियोजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये परियोजना शुरू की गई थी उड़ीसा स्टेट में। सामलई का पूरा नाम है Samaleswari temple area management and local economic initiative. तो जो भी मंदिर में आने वाले देखिए तीर्थयात्री हैं, जो विजिटर्स हैं, उनको यहाँ पे एक अच्छा एक्सपीरियंस मिले, यही इस प्रोजेक्ट का मेन उद्देश्य है।
Next question, who has been appointed as the new chairman of Telecom Regulatory Authority of India? तो भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? The answer is Anil Kumar Lahoti. Telecom Regulatory Authority of India की स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1997 में, हेडक्वार्टर जो है लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट देखिए, the ICC board lifted the suspension of which cricket board with immediate effect. तो अभी आईसीसी ने जो है वो किस क्रिकेट बोर्ड का निलंबन तत्काल प्रभाव से हटा दिया? तो श्रीलंका पे देखिए दो महीने पहले ही श्रीलंका बोर्ड पर आईसीसी ने बैन लगाया था, लेकिन अब उस प्रतिबंध को जो है वो हटा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मार्टियर्स डे यानी शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है थर्टी जनवरी को। तीस जनवरी को इस दिन को मनाती हैं देखिए महात्मा गांधी जी की मेमोरी में। सो महात्मा गांधी जी हमारे फादर ऑफ नेशन थे। गोडसे राम नाथूराम गोडसे ने हत्या करी थी इनकी थर्टी जनवरी 1948 को, तो इसलिए तीस जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक और दिन होता है जिस दिन शहीद दिवस मनाते हैं, जिसे कहते हैं ट्वेंटी थ्री मार्च। लेकिन इस दिन तीन ब्रेव फाइटर्स हमारे फ्रीडम फाइटर्स रहे थे, भगत सिंह जी, शिव शिवराम शिवाराम राजगुरु जी एंड सुखदेव थापर जी। ब्रिटिशर्स ने जो है इनको फांसी की सज़ा दे दी थी, इसलिए इनकी याद में तेईस मार्च को मनाते हैं शहीद दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ISRO to launch new meteorological satellite from Satish Dhawan Space Centre. तो अभी इसका नाम क्या है? तो इस सैटेलाइट का नाम है इनसेट थ्री डी एस। तो ये क्या करेगा, मौसम संबंधी जो भी देखिए ऑब्जर्वेशन होगा ना उसको प्रदान करेगा और जो भी वेदर फोरकास्टिंग कैपेबिलिटी है उसके लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। इसरो का देखिए पूरा नाम है Indian Space Research Organisation. ISRO की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को, हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। करंट में चेयरमैन है इसरो के एस सोमनाथ। अगला question, which city will host the seventh edition of the India rubber meet, और ये कब होगा? 23 फरवरी को। कौन सा शहर इंडिया रबर मीट के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगा? तो आंसर है यहाँ पे गुवाहाटी। इस एडिशन की देखिए थीम क्या रहेगी? Natural rubber, changing landscape, emerging trends and insights for tomorrow. Next question है, after rejoining NDA Nitish Kumar recently took the oath of office as the dash consecutive chief minister of Bihar. तो नीतीश कुमार ने अभी हाल ही में बिहार की नौवें लगातार मुख्यमंत्री के रूप में जो है शपथ ली है। और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स कौन बने हैं? साम्राज्य चौधरी एंड विजय कुमार सिन्हा। बिहार की कैपिटल पटना है और गवर्नर है यहाँ के राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर।
Next question, which IIT scholar जिनको अभी हाल ही में बेस्ट प्रोडक्ट डिज़ाइन अवार्ड मिला है वाटर एंड सैनिटेशन कैटेगरी में, तो ये अभी अवार्ड किस आईआईटी को मिला है? आईआईटी गुवाहाटी को। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded the Vayu Sena medal for gallantry on the seventy fifth Republic Day? तो पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर वीरता के लिए वायु सेना पदक से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया गया है किसे? निकिता मल्होत्रा को। निकिता मल्होत्रा जो है इंडियन एयरफोर्स में स्क्वाड्रन लीडर है, जिन्हें मिला है वायु सेना मेडल। अगला क्वेश्चन देखिए, which country will host the world test championship 2027 final? कौन सा देश जो है विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल की मेजबानी करेगा? तो आंसर है यहाँ पे England. Next doctor Nitya Anand, जिनका अभी निधन हुआ है at the age of 99, he was discovered dash. तो इन्होंने डिस्कवर्ड क्या किया था? इंडिया की पहली ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जिसका नाम था सहेली, इसको जो है इसकी खोज की थी डॉक्टर नित्य आनंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Indian pair of dash जिन्होंने इंडिया की इंडिया का पहला गोल्ड मेडल जीता I S S F shooting world cup 2024 में, और ये वर्ल्ड कप कहाँ पे हुआ? कायरो में। तो भारत का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? रिदम सांगवान और उज्जवल मलिक ने। Next question, with his victory at Australian Open who became the oldest male player जिन्होंने जीता है ग्रैंड स्लैम टाइटल एवर? तो सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बने हैं? रोहन बोपन्ना। और रोहन बोपन्ना जो है ना, इन्होंने मेंस डबल्स में देखिए जो है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन का टाइटल जीता। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो इस बार हुआ इसका एक सौ बारहवां एडिशन, ये हुआ मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में और ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। मेंस सिंगल की बात करते हैं तो मेंस सिंगल के विनर कौन रहे? इटली के जैनिक सिनर। वुमेन सिंगल की विनर कौन रही? आयरेना सबालेंका। मेंस डबल की विनर रहे रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एबडन। और वुमेन सिंग वुमेन डबल की विनर रही Hsu Wei and Elise Mertens. Next question है, वर्ल्ड वेटलैंड डे किस दिन मनाया जाता है? सो, विश्व आर्द्रभूमि दिवस जो है ये कब मनाते हैं? दो फरवरी को। सेकेंड ऑफ फरवरी को क्या हुआ था देखिए, सेकेंड ऑफ फरवरी 1971 को ईरान के रामसर शहर में वेटलैंड्स पर एक कन्वेंशन को अडॉप्ट किया गया था, इसलिए दो फरवरी को मनाते हैं world wetland day. World wetland day की शुरुआत कब हुई थी? 1997 में, और इस बार इसकी थीम है वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। अच्छा, बात करें सबसे पहला वेटलैंड कौन सा है जो आइडेंटिफाई किया गया था, तो वर्ल्ड का सबसे पहले रामसर साइट बनी थी 1974 में ऑस्ट्रेलिया की कोबर्ग पेनिनसुला। इंडिया में पहली रामसर साइट कौन कौन सी है? उड़ीसा की चिल्का लेक और राजस्थान की केवलादेव नेशनल पार्क।
नेक्स्ट, इंडिया ने देखिए अभी पाँच नए वेटलैंड्स को रामसर लिस्ट में जो है एड ऑन किया है। अब इंडिया में टोटल रामसर साइट्स कितनी हो गई हैं? तो नाउ इंडिया में टोटल रामसर साइट्स हो गई हैं एट्टी। पाँच नए जो वेटलैंड्स ऐड हुए हैं, एक तीन है कर्नाटका से मगती केरे कंजर्वेशन रिजर्व, अंका समुद्र बर्ड कंजर्वेशन रिजर्व और अगानशिनी एस्चुरी, और दो हैं तमिलनाडु से Karaivetti bird sanctuary and Longwood Shola reserve forest. तो टोटल कितने हो गए फ्रेंड्स, याद रखिएगा एट्टी। अगला क्वेश्चन है which state government has launched a new initiative जिसका नाम है सड़क सुरक्षा फोर्स। किस राज्य सरकार ने सड़क सुरक्षा बल एक पहल शुरू की? तो ये पहल शुरू की थी पंजाब सरकार ने। तो एक तरीके से देखिए स्टेट में जो यातायात व्यवस्था है यानी ट्रैफिक मूवमेंट है उसको इम्प्रूव करना और रोड एक्सीडेंट्स को कम करना इसका उद्देश्य है। पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़, सीएम है भगवंत मान और गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट देखिए अभी झारखंड के नए चीफ मिनिस्टर किसे चुना गया है? तो झारखंड में नए मुख्यमंत्री बने हैं चांपई सोरेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है संजय विनायक मुदलियार ये किस बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट हुए हैं? The answer is Bank of Baroda. Bank of Baroda की स्थापना हुई 20 जुलाई 1908 को, हेडक्वार्टर वडोदरा गुजरात में है। चेयरमैन है हसमुख आदिया और एमडी सीईओ है Devdutt Chand. Next Asian cricket council के देखिए चेयरमैन कौन बने हैं? तो एशियन क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किसे किया गया है? जय शाह को। एशियन क्रिकेट काउंसिल की स्थापना हुई 19 सितंबर 1983 को, हेडक्वार्टर इसका है कोलंबो श्रीलंका में और वाइस प्रेसिडेंट है पंकज खीमजी। नेक्स्ट है कि बुक का नाम क्या है? एक समुंदर मेरे अंदर। तो ये जो बुक है इसके ऑथर कौन है? तो ये बुक लिखी है किसने? संजीव जोशी ने। Next, what is the mascot of Khelo India winter games 2024? तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स का देखिए इस बार जो है वो होगा इसका फोर्थ एडिशन और इसके मैस्कॉट का नाम है शान शीन एशी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए which edition of the joint military exercise Sada Tanseeq, ये एक्सरसाइज जो है उनतीस जनवरी को शुरू हुई थी, दो दस फरवरी तक चलेगी। इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में एक्सरसाइज शुरू हुई है, कौन सा एडिशन? तो इसका देखिए पहला ही एडिशन हुआ है और ये कहाँ पे शुरू हुई एक्सरसाइज? राजस्थान में। नेक्स्ट है कि AI startup Krutrim become India's first unicorn in 2024। पहला यूनिकॉर्न इंडिया का बना है 2024 में कृत्रिम। किस कंपनी ने इस टेक्नोलॉजी को लॉन्च किया था? तो इस टेक्नोलॉजी को लॉन्च किया था ओला कंपनी ने। Nirmala Sitharaman ji will be the second finance minister to present her sixth straight budget. इन्होंने अपना अभी सोलो छठा स्ट्रेट बजट देखिए जो है प्रेजेंट किया है और अब इनका record former prime minister Morarji Desai के जो है इक्वल हो गया है।
What is the name of the house journal जो कि अभी रिसेंट इरडा यानी Indian renewable energy development agency ने शुरू की। तो अभी जो इनकी गृह पत्रिका इन्होंने शुरू की है उसको नाम क्या दिया है इन्होंने? पहल। इरडा का स्थापना हुई थी 1987 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। चेयरमैन है प्रदीप कुमार दास और सीएफओ हैं विजय कुमार मोहंती। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been awarded the ICC men's ODI cricketer of the year award for 2023? तो ये अवार्ड किसने जीता है? विराट कोहली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has directed the documentary? Documentary film का नाम है टू किल अ टाइगर और ये डॉक्यूमेंट्री ऑस्कर 2024 के लिए नॉमिनेट हुई है। इसके, इसको डायरेक्ट किसने किया है? निशा पहुजा ने। सो देखिए, ये जो डॉक्यूमेंट्री देखिए नॉमिनेट हुई है ना, ये नॉमिनेट हुई है best documentary feature film category में। सो फ्रेंड्स, यहाँ हमारे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। सो आज की इस वीडियो में हमने कवर करी हैं टोटल 45 क्वेश्चंस। सो नाउ आपका टाइम आता है कि 45 में से आपका क्या स्कोर रहा है, जल्दी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ वीकली Current Affairs यहाँ पे कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.